अगर तो ये 27 दिन से पहले पहले खतम हो गया तो तराजदी बस इतनी और अगर कहीं 27 वा दिन क्रॉस हो गया ना इसे अगले 5-7 साल तक कोई दुनिया की ताकत रोक के दिखा और ऐसा हाल होगा की दूर दूर तक कोई इंसान ढूंडने से नहीं मिलेगा बच्चों को छोड़ छोड़ के माबा भागेंगे और रिष्टे बिखर जाएंगे वापस उस युग में जाना पड़ेगा जहां पर अपने लिए मेंते करकर के आप लोग कमाते थे हमारे पूर्वज किया करते थे और इसके अंदर सबसे बुरी त्रास्दी जो होगी वो होगी सबसे पहले अमेरिका की दूसरे नंबर पे चाइना और रूस ये तीन कंट्रियें ऐसी हैं कि इनको स्पोर्ट तो मिलेगी तीनों को मिलेगी अपने अपने दोस्तों की स्पोर्ट लेकिन तबाई ये तीनों कंट्रियें आप लोग बच गए असर तो यहां जरूर आएगा बेलकुल और इसमें परमानू ही चलेंगे इसमें परमानू बंभी चलेंगे एक ड़ी ये हाल किया था मल्टिपल पढ़ेंगे तो हाल क्या होगा धर्ती खतम हो जाएगी कहने का मलद धर्ती की और वरकता पहला करने की क्षमता सब खतब बेटा मैं तो आज बोलके जा रहा हूं देख आप लेना कि 27 दिन से पहले अगर ये युद्ध खतम हो गया 27 दिन तक भी खतम हो गया तो बचाव नहीं तो आज जो मैं बोलके जा रहा हूं आप सब लोग अपने जीवन काल में ये देखिए और परमात्मा करें ऐसा ना हो हम सब लोग इसके लिए भी दुआ करें कि जल्दी से ये वार कतम हो और इनसान खुशाली और सुक से ज़िए